कल लास्ट हाँ इंटरफेरेंस ऑफ वेव बताया था, रिजल्ट फाइंड किया था, ठीक। इंटेंसिटी का एक्सप्रेशन, एम्पलीट्यूड का एक्सप्रेशन और उससे रिलेटेड प्रॉब्लम्स बताया था, ठीक है। यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट का ही पार्ट था वो। अब हम लोग स्लिट का साइज एक कंसिडरेबल अमाउंट का लेंगे। कहने का मतलब सिंपल है कि साइज ऑफ स्लिट आप एज्यूम कर ले और स्लिट और स्क्रीन के बीच का डिस्टेंस एज्यूम कर लीजिए और देखिए स्क्रीन पर कैसा इंटरफेरेंस पैटर्न मिलेगा। तो इसको हम लोग यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में यही हम लोगों ने सिंगल सोर्स रखा था मोनोक्रोमेटिक लाइट, और कहा था कि लाइट मस्ट बी कोहेरेंट, तो कोहेरेंट के लिए सिंगल सोर्स होना चाहिए। तो सिंगल स्लिट लिया, इससे डबल स्लिट से वेव पैटर्न बनेगा और वो एक इंटरफेरेंस पैटर्न स्क्रीन पे आपको नजर आएगा। तो यहां से सोर्स से लाइट, यहां से सोर्स से लाइट निकलेंगे और सिंगल स्लिट से निकलता हुआ डबल स्लिट से होता हुआ इंटरफेरेंस फ्रिंजेस हम लोगों को मिलेगा। यही हम लोगों ने उस केस में पढ़ा था। देखो हम लोगों को यहां से सिंगल सोर्स से लाइट निकला, सिंगल स्लिट से पास किया और डबल स्लिट से पास करने के बाद एक इंटरफेरेंस पैटर्न मिल गया, जिसमें स्क्रीन पर सेंटर पर ब्राइट, फिर हम लोगों को डार्क, फिर ब्राइट, फिर डार्क ऑल्टरनेट मिलता गया। यही हम लोगों ने पढ़ा था। इसका अब मैथमेटिकल एक्सप्रेशन फाइंड करेंगे। तो मैथमेटिकल एक्सप्रेशन के लिए फिर वैसे ही सिंगल सोर्स लेंगे और सिंगल सोर्स से फिर यहां से दो कोहेरेंट सोर्सेस, एक मिनट जरा से देखें, ये लगता है इसमें, हाँ यही सोर्स S और S1 S2 ये सिमेट्रिकल है और यहां से सोर्स निकला और ये इंटरफेरेंस पैटर्न बना स्क्रीन पे, मतलब दो वेव, एक S1 से वेव ऑरिजिनेट हुआ, S2 से वेव ऑरिजिनेट हुआ और दोनों यहां पर P पर इंटरफेयर किया और इंटरफेरेंस पैटर्न मिला। अब ये डिस्टेंस हमारा सोर्स से स्क्रीन का कैपिटल डी हम लोग ये एज्यूम कर लेंगे और स्लिट का साइज ले लेंगे। स्लिट का साइज क्या लिया, डी लिया, और यहां से कैपिटल डी ये हाफ हो जाएगा डी बाई टू, और जहां इंटरफेरेंस पैटर्न बनेगा उसको सेंटर से हम लोग एक्स एज्यूम कर लेंगे।
ठीक, अब इससे हम लोग पोजीशन निकालेंगे कि कहां पर ब्राइट बन रहा है, कहां पर डार्क बन रहा है। तो पहले हम लोगों ने क्या क्या फाइंड किया था? फेज डिफरेंस। अब क्या निकालेंगे आज? पाथ डिफरेंस निकालेंगे। तो पाथ डिफरेंस का मतलब क्या होता है? जो S2 से वेव निकला P पर आया, और फिर S1 से जो वेव निकला वो P पर आया, इन दोनों के बीच का डिफरेंस। अब देखिए पाथ डिफरेंस निकालने का तरीका सिंपल, आप ऐसे समझ लो कि यहां पर एक सोर्स S1 और एक सोर्स S2। ध्यान देना, यहां से ये वेव पैटर्न ऑरिजिनेट हुआ और ये P पर आया। दूसरा वेव S2 से ऑरिजिनेट हुआ और ये यहां पर P पर मिला, इंटरफेरेंस हो गया। अब हमको डिफरेंस कैसे पता चलेगा? तो ये हमारा S1 और S2 का लाइन है। S1 से एक परपेंडिकुलर डिस्टेंस ड्रॉ करेंगे। ये हमारा लेंथ S1 से P तक का L1 है और ये हमारा डिस्टेंस L2 है। देखने ही से लग रहा है L2 larger than L1, clear? तो यहां ये जो डिस्टेंस होगा वो जब इंटरफेयर किया था तो हम लोगों ने ब्राइट ब्राइट के बीच में क्या देखा था? एक डार्क बना था। इसका मतलब ब्राइट डार्क के बाद लेमडा बाई टू और डार्क ब्राइट के बाद लेमडा बाई टू। इसका मतलब लेमडा पर इंटरफेयर किया ब्राइट ब्राइट, इसलिए ये डिफरेंस क्या हो जाएगा? Lambda. It means L2 minus L1 का वैल्यू लेमडा, और इसी को हम लोग पाथ डिफरेंस कहते हैं। Path travel by the S2 wave and path travel by the S1 wave, इसके डिफरेंस को पाथ डिफरेंस का। तो हम लोग पहले पाथ डिफरेंस निकालेंगे। It means S2P calculate क्या करना है? S2P minus S1P, ये वैल्यू हम लोगों को फाइंड करना है। देखिए एक मिस्टेक हो गया, माइक तो ऑन है, हाँ ठीक है माइक ऑन। चलो तो S2P minus S1P, अब यही हम लोगों को कैलकुलेट करना है। ठीक, सारे डिस्टेंस को लिख दिया। अब हम लोग यही हमारे पास पिक्चर है और इससे हम लोगों को कैलकुलेशन करना। कॉपी जल्दी से निकालिए, कैलकुलेशन सीखना है।
चलिए, तो सबसे पहले पाथ डिफरेंस, पाथ डिफरेंस का मतलब क्या कहा हमने? S two P minus S one P, ठीक। अब एस टू पी फाइंड करने के लिए नेमिंग आप कर सकते हैं, नेमिंग कर सकते हैं। ये ओ एज्यूम कर लिया, इसको ए मान लो, इसको बी मान लो। एस टू पी फाइंड करने के लिए आप ट्रायंगल में आ जाए S two A P, in triangle S two A P, S two P square is equal to S two A square plus A P square हो जाएगा। एस टू ए का वैल्यू डी है, ये वैल्यू हमारा सेंटर से हमने एक्स ले रखा है, तो यहां से यहां तक का distance x plus D by two हो जाएगा। It means S two, sorry, A से पी का वैल्यू क्या आ गया? X plus D by two का होल स्क्वायर। क्लियर? हमको चाहिए ये इक्वेशन में एस टू पी, तो स्क्वायर को एलिमिनेट करना है, यहां से डी स्क्वायर को कॉमन ले लें, क्या आएगा? One plus x plus D by two का whole square by D square हो गया। ठीक है, यहां तक गौर से देखिएगा, समझने की कोशिश भी करें आप। अब यहां पर ये एस टू पी जैसे ही लिखेंगे, इसका पावर डी स्क्वायर का डी बन गया, ये क्या बन जाएगा? One plus x by x plus D by two का whole square by D square whole to the power half हो जाएगा। इसको बाइनोमियल एक्सपैंड कर देंगे, तो बाइनोमियल एक्सपेंशन से क्या आएगा? One by two x plus D by two का whole square by D square and so on. Clear है यहां तक? हंड्रेड परसेंट क्लियर। अब ये एस टू पी का वैल्यू मिल गया। इसी तरह से similarly in triangle S one B P, बोलो इसमें क्या लिखोगे? S two S one P, S one P square is equal to S one B square plus B P square हो गया। एस वन बी का वैल्यू क्या आ गया?
डी कैपिटल। इसका वैल्यू क्या आ गया? X minus D by two का होल स्क्वायर। यहां से फिर डी स्क्वायर कॉमन ले लो, one plus x minus D by two का whole square by D square whole to the power, इसके बाद जब लिखेंगे तो पावर हाफ हो जाएगा। ये आ गया one plus x minus D by two का whole square by D square whole to the power half हो जाएगा। मिल गया एस वन पी और एस टू पी। अब ये इक्वेशन वन में सब्स्टिट्यूट कर दें। पहले नोट करो एस वन पी और एस टू पी का वैल्यू कैलकुलेशन करना है। इक्वेशन वन लिखो और एस टू पी का वैल्यू एस वन पी का वैल्यू डाल। लिख लिया एस टू पी और एस वन पी का वैल्यू सब लोग? हाँ बोलो, कोई बात नहीं, इस एस वन पी में डाल देंगे, वो स्पेस नहीं था इसलिए नहीं लिखा वन बाई टू। हो गया यहां तक। एपी का होल स्क्वायर है, एपी का स्क्वायर या एपी का होल स्क्वायर बात एक ही है, एपी पूरा एक टर्म है। हो गया यहां तक, ठीक है, इरेज करें। चलो तो ये वाला वैल्यू इक्वेशन वन में डालना है। तो इक्वेशन वन में path difference S two P का वैल्यू बताओ, D one plus one by two x plus D by two का whole square by D square हो गया। हाईएस्ट पावर को नेग्लेक्ट कर रहे हैं, minus D one plus one by two x minus D by two का whole square by D square. यहां भी हाईएस्ट पावर को नेग्लेक्ट कर रहे हैं, डी कॉमन ले लो, वन बाई टू, ठीक, इसको एक्सपैंड कर दो, टू डी स्क्वायर, ये आ गया x square plus D square by four plus two x D by two, ठीक है, माइनस, ध्यान दो, minus one, minus one by two D square x square plus D square by four minus two x D by two. बोलो yes no, simple mathematics. One और वन कैंसिल हो गया।
ठीक, डी और one by two D square को कॉमन ले लो। ठीक, ये पूरे टर्म को लिख दो, x square plus D square by four plus two x D by two, फिर ये वाला term minus x square minus D square by four plus minus अंदर ले गए। ध्यान दो, बातचीत नहीं करो आर्यन। तो two D x, two x D by two यही बचेगा, bracket close, x square x square cancel, D square by four D square by four cancel, क्या बचा within bracket one by two D square, और ये दोनों ऐड हो गया फोर, अच्छा ये मल्टीप्लीकेशन में, तो ये four x D by two बचा। ठीक, ये टू और टू कैंसिल हो गया फोर से, डी का एक पावर कैंसिल हो गया, एक्स डी बाई डी मिल गया पाथ डिफरेंस। आ गया समझ में? बिल्कुल बोर्ड में आता है इसलिए हम डेराइव करा रहे हैं। इंटरफेरेंस ही इंपॉर्टेंट पार्ट है डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट, तो बहुत मतलब ये जान जाओगे तो उसमें बहुत इजी है। हो गया, पाथ डिफरेंस का वैल्यू निकाल लिया, इरेज करें, स्टेप बाय स्टेप देख लो। यही है S two P minus S one P, simplify करके क्या आ गया x D by D. Clear? अब हम लोग कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस की जगह पर उसका नाम क्या दे देंगे, ब्राइट फ्रिंज का पोजीशन, जो ब्राइट मिला उसका पोजीशन। तो पोजीशन ऑफ ब्राइट फ्रिंजेस कैसे आया, देखिए ध्यान से। आर्यन ध्यान दो, आजकल तुम नहीं पढ़ रहे हो। अब देखो पाथ डिफरेंस आ गया, अब है तुम उसके फॉलोअर हो गए हो। ये आ गया path difference X D by D. Bright के लिए, कंस्ट्रक्टिव के लिए पाथ डिफरेंस का फॉर्मूला कल क्या निकाला था, एन लेमडा। दोनों पाथ डिफरेंस है, दोनों को इक्वेट कर दो। X D by D is equal to N lambda हो गया।
अब ये पोजीशन पता करना है हम लोगों ने, एक्स क्या एज्यूम किया, पोजीशन, इसलिए हम लोग इसको एन सबस्क्रिप्ट लगा दें। तो एक्स एन का वैल्यू क्या आ गया, n lambda d by d. हम लोगों ने एन लेमडा जब यूज किया था तो एन का वैल्यू कहां से स्टार्ट किया था, जीरो से, इसलिए यहां पर ये याद रखेंगे एन का value zero, one, two, three and so on. अब एक्स का वैल्यू जीरो डालोगे तो क्या मिलेगा, पोजीशन ऑफ फर्स्ट ब्राइट। इसका मतलब पोजीशन एक्स नॉट से रिप्रेजेंट होगा, ब्राइट कहां पर मिला, सेंटर पर मिला। फिर एन का वैल्यू वन डालोगे तो पोजीशन फर्स्ट ब्राइट का क्या आएगा, लेमडा डी बाई डी आएगा। फिर एन का वैल्यू टू डालोगे तो सेकेंड आ जाएगा two lambda d by d and so on. और finally x n is equal to n lambda d by d. आ गया यहां तक समझ में? ये क्या निकला, ब्राइट का पोजीशन। एक बार चेक कर लें हम लोग ब्राइट का पोजीशन। देखिए क्या आ गया ब्राइट का पोजीशन आपके सामने स्क्रीन पर है। एन का value zero, x not zero, N का वैल्यू वन, ये पोजीशन ऑफ ब्राइट है, position of centre bright, position of first bright, position of second bright, position of n bright. हो गया ब्राइट का पोजीशन। अब डार्क निकालेंगे। डार्क मतलब डिस्ट्रक्टिव, डिस्ट्रक्टिव का पाथ डिफरेंस राम गणेश जी याद है आपको, क्या आप भी आर्यन के साथ हो गए? पोजीशन ऑफ डार्क फ्रिंज निकालने के लिए डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस का पाथ डिफरेंस बताएंगे आप। कल सिखाया था एन का वैल्यू वन स्टार्ट करेंगे तो two n minus one lambda by two. तो यहां पर पाथ डिफरेंस क्या निकला, एक्स डी बाई डी, यही था। इसको इक्वेट कर देंगे two n minus one lambda by two. वहां पर हमने पोजीशन ऑफ ब्राइट के लिए एक्स एन इस्तेमाल किया, यहां पर एक्स एन डैश कर दें तो ये एक्स एन डैश हो गया। अब इसका value x n dash is equal to two n minus one lambda d by two d. और यहां एन का वैल्यू हम लोग कहां से स्टार्ट करेंगे, वन टू थ्री, क्योंकि एन हमने कहा था जीरो से स्टार्ट करेंगे तो एन लेमडा होगा, और यदि जीरो से आप स्टार्ट करेंगे तो फिर two n plus one use करेंगे।
ठीक, एन हमको वन से लेना था इसलिए two n minus one use किया। अब एन का वैल्यू हम लोग वन यूज करेंगे, जीरो नहीं, वन यूज करेंगे तो पोजीशन किसका मिलेगा, डार्क का मिलेगा। तो वन डालेंगे तो एक्स वन डैश क्या आ गया, lambda d by two d. Position of first dark fringe x two dash is equal to क्या बन जाएगा, three lambda d by two d. इसी तरह से थर्ड क्या मिलेगा, five lambda d by two d. इसी तरह से एनथ मिल जाएगा। तो ये पोजीशन हम लोगों को मिल गया डार्क फ्रिंजेस का। तो देखिए position of dark fringes, dark fringes मिल गया। इसको एक्स एन डैश या एक्स ही हम यूज किया है और यहां पर एन का वैल्यू वन, तो यहां पर सिंबल ठीक यूज कर लिया, x naught dash d lambda by two d. इसी तरह से ये सिंबल है, कोई बात नहीं, वो वन को आप यूज कर सकते हो, नॉट से भी लिख सकते हो, वन से भी लिख सकते हो, ठीक है। इसी तरह से एन से ये फॉर्म यूज हो गया। अब हर कंडीशन में आप देखो, यहां आपके स्क्रीन पे नजर आ रहा है सब कुछ, और ध्यान देना, बातचीत नहीं करोगे। दो ब्राइट के बीच का डिफरेंस कितना, डी लेमडा बाई डी। फिर ऑल्टरनेट यहां भी ले, डी लेमडा बाई डी, इसके बीच में डार्क है तो zero plus d lambda by d का मीन वैल्यू निकालो, क्या आ गया, दो ब्राइट के बीच में एक डार्क। इसका मतलब ब्राइट डार्क के बीच जो डिफरेंस होगा उसका ट्वाइस होगा ब्राइट ब्राइट के बीच। क्लियर? ब्राइट ब्राइट के बीच का डिफरेंस सेम, डार्क डार्क के बीच का भी डिफरेंस सेम, ब्राइट डार्क के बीच का भी डिफरेंस सेम। इसका मतलब इंटेंसिटी का ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होगा तो एम्पलीट्यूड में कोई चेंजेस नहीं आएगा। यही इसका मतलब है कि जहां पर ब्राइट फ्रिंजेस डिसअपियर हो रहा है वहां पर डार्क एपियर हो जा रहा है, डार्क जहां डिसअपियर हो रहा है वहां पर ब्राइट एपियर हो जा रहा है। इसका मतलब इंटेंसिटी का रीडिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है। यदि two root I one I two, यही एक फैक्टर है, प्लस हो रहा है और माइनस हो रहा है, तो जितना प्लस हो रहा है उतना ही माइनस हो रहा है। इसका मतलब ग्राफिकली यदि हम आप देखेंगे इसको तो इंटेंसिटी का पैटर्न जो आएगा उसका एम्पलीट्यूड सेम रहेगा। ठीक है, यहां तक हो गया हम लोगों का, ये पार्ट कंप्लीट है।
अब आ जाए next, fringe width. Distance between two consecutive bright और dark fringes is known as fringe width. इसको हम लोग बीटा से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक। Expression for dark fringe width, इसी तरह से ब्राइट भी निकाल सकते हैं, ठीक है। ये थोड़ा सा यहां पर एक्सप्रेशन लिखने में बिल्कुल सही है, मैथमेटिकली सही लिखा हुआ, ये यहां पर होगा ब्राइट, थोड़ा एरर आ रहा है। अब ब्राइट, ब्राइट हमने पोजीशन क्या निकाला था, X N is equal to A निकाला था। बहुत सिंपल है, यदि पहला पोजीशन आप निकालते हैं तो क्या लिखेंगे आप, lambda D by D. Second position निकालेंगे तो क्या लिखेंगे, इनके डिफरेंस को फ्रिंज विड्थ कहते हैं, बीटा, बीटा से रिप्रेजेंट होता है। X two minus x one निकालो, two lambda D by D minus lambda D by D, क्या आ जाएगा, लेमडा डी बाई डी होगा। इसी तरह से एक्स एन माइनस उसके पहले वाले का एक पार्ट, मतलब क्या हुआ, यदि हम फ्रिंज विड्थ निकाले ऐसे एक्स एन और उससे पहले का एक फ्रिंज विड्थ, ये भी वही वैल्यू देगा। इसका मतलब हर कंडीशन में फ्रिंज विड्थ क्या है, सेम है। ये तो ब्राइट का निकल गया, तो देखो ब्राइट का पोजीशन आ गया फ्रिंज विड्थ का। चलो डार्क के लिए आ जाओ। डार्क भी क्या लिखा था, N dash minus N minus one dash, यही था। अब डार्क डार्क कोई भी डार्क ले लो, कंसेक्यूटिव लेना, five minus four, three minus two, ठीक, थ्री डाल दो मान लो, तो थ्री डालोगे तो क्या था formula, two N minus one D lambda by two D, तो कितने आ जाएंगे, five lambda D by two D. तो थ्री से पहले टू, तो टू का वैल्यू डालो, एन का वैल्यू टू डाल दो, तो क्या आ गया, three lambda D by two D. दोनों का डिफरेंस देखो क्या आ गया, two lambda D by two D, it means lambda D by D fringe width dark fringe के लिए भी वही आ गया। आ गया समझ में? इसलिए फ्रिंज विड्थ बीटा का वैल्यू याद रखेंगे D lambda by D. Clear हो गया हंड्रेड परसेंट। आगे बढ़े, चलिए क्या लिखा हुआ देखिए ध्यान से। The expressions for fringe width shows that the fringes are equally spaced on the screen. Bright dark के बीच का जो डिस्टेंस है वही डार्क और ब्राइट के बीच, वैसे ही अल्टरनेटिवली इंटरफेरेंस पैटर्न हम लोगों को स्क्रीन पर मिल रहा है। अब आ जाए इंटेंसिटी का डिस्ट्रीब्यूशन। क्या बताया था, ग्राफिकली हम देखें इंटेंसिटी का ग्राफ फेज डिफरेंस के साथ, तो ये इंटेंसिटी वाई एक्सिस पर रखेंगे और फेज डिफरेंस को एक्स एक्सिस पर रखेंगे तो ग्राफ का नेचर ऐसा आएगा। कहीं भी एम्पलीट्यूड में कोई चेंजेस नहीं। क्यों नहीं हुआ ऐसा? इंटेंसिटी का एक्सप्रेशन क्या शो कर रहा है? I maxima is equal to I one plus I two plus two root I one I two. I minima I one plus I two minus two root I one I two. जितना प्लस हो रहा उतना ही माइनस हो रहा है। इसका मतलब जहाँ पर डिसअपियर हो रहा two root I one I two, वहीं पर रीअपियर हो जा रहा है two root I one I two. इसका मतलब इंटेंसिटी का ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ये शो कर रहा है कि एनर्जी यहाँ पे कंजर्व हो रहा है, कहीं भी एनर्जी का लॉसेस नहीं है। वही लिखा देखिए, दो इंटर, इंटरफेरिंग वेव को हमने लिख दिया, आई मैक्सिमा कल के क्लास में बताया था, तो क्या आ गया था, A one plus A two का होल स्क्वायर। यदि दोनों का एम्पलीट्यूड सेम है तो क्या आ गया, फोर ए स्क्वायर आ गया। ठीक है, इसका मतलब सारे ब्राइट सेम इंटेंसिटी के हैं और डार्क जीरो, इसका मतलब जहाँ पे डार्क हो रहा है वो एक्स एक्सिस को टच कर रहा है। ठीक, अब डार्क फ्रिंज का इंटेंसिटी यहाँ पर क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है। ठीक, अब यहाँ पर हमने जो एक्सप्रेशन में लिखा है इंटेंसिटी मैक्सिमा कितना है, root I one I two plus root I one plus I root I two का होल स्क्वायर कितना से ऐड हो रहा है, two root I one I two से, और मिनिमा कितना से हो रहा है, two root I one I two से। जब एनर्जी डिसअपियर हो रहा है मिनिमा पर तो वो फिर क्या हो रहा है, एपियर हो जा रहा है मैक्सिमा पर। इसलिए इंटेंसिटी डिस्ट्रीब्यूशन में या इंटेंसिटी के ग्राफ को हम जो रिप्रेजेंट कर रहे हैं इसमें ये शो कर रहा है कि एनर्जी कंजर्व हो रहा है, कहीं भी एनर्जी का लॉस नहीं है। तो यदि आपसे कहा जाए कि शो दैट या सिंपली energy is conserved in interference pattern, इसका मैथमेटिकल लॉजिक भी आप दे सकते हैं और सिंपल ऐसे स्टेटमेंट से भी आप बता सकते हैं।
आ गया समझ में? क्लियर? तो यहाँ पर ये सारा एक्सप्रेशन याद रखना है, क्या क्या मिला, पोजीशन का वैल्यू याद रखना है, ब्राइट के लिए, डार्क के लिए, फ्रिंज विड्थ का एक्सप्रेशन याद रखना है, और इंटेंसिटी का तो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन भी देख लिया। तो ये पार्ट हम लोगों का कंप्लीट हो गया। अब इससे रिलेटेड हम लोगों का प्रॉब्लम है, ठीक है। तो आज के लिए यहीं तक, और नेक्स्ट क्लास में प्रॉब्लम डिस्कशन करेंगे कुछ इसका मैथमेटिकल एक्सप्रेशन फाइंड करने के बाद।